हेलो फ्रेंड्स, मेरे इस palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूँ, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूँगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फ़ोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप हमें WhatsApp के ज़रिए, सिगनल के ज़रिए या फिर टेलीग्राम के ज़रिए मैसेज सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक कंप्लीट स्क्वायर शेप बनाती हुई नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को चेक किया जाए तो काफ़ी थिक फिंगर्स यहाँ पे नज़र आ रही हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर इनकी फिंगर्स के बेस फैलेंजेस से फिंगर्स काफ़ी थिक हैं, जो अच्छी एनर्जी एंड स्टेमिना को इंडिकेट करती हैं। अगर हम लंबाई की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं शनि फिंगर काफ़ी अच्छी लंबाई में है। शनि फिंगर का अच्छी लेंथ में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफ़ी मेहनती नेचर का होगा। ऐसे व्यक्ति हार्डवर्किंग होने के साथ साथ डिसिप्लिन्ड भी होते हैं और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से जीवन में काफ़ी अच्छी तरक्की कर पाने में कामयाब होते हैं। अगर हम बात करें इनकी इंडेक्स फिंगर की तो आप यहाँ पर देखेंगे इंडेक्स फिंगर और इनकी सूर्य फिंगर दोनों की लंबाई में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। इंडेक्स फिंगर और सूर्य फिंगर लगभग एक समान लंबाई में नज़र आ रही हैं। दोनों फिंगर्स का थिकनेस में होना और अच्छी लेंथ में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की एनर्जी एंड स्टेमिना का लेवल तो अच्छा रहेगा ही, साथ ही साथ गुरु फिंगर की वजह से नेटिव की लीडरशिप क्वालिटीज भी अच्छी रहेंगी। बृहस्पति की वजह से नेटिव को काफ़ी अच्छी नॉलेज का सुख मिलता है। ऐसे व्यक्ति नॉलेजेबल होते हैं, स्पिरिचुअल माइंडेड होते हैं और स्ट्रॉन्ग लीडरशिप क्वालिटीज इनके भीतर रहती हैं। और अगर हम इनकी सूर्य फिंगर की बात करें तो सूर्य फिंगर भी यहाँ पर शॉर्ट नहीं है, अच्छी लंबाई में है। सूर्य फिंगर अगर अच्छी लेंथ में हो तो नेटिव की क्रिएटिविटी का लेवल काफ़ी अच्छा रहता है। ऐसे व्यक्ति के भीतर काफ़ी अच्छी आर्टिस्टिक क्वालिटीज भी रहती हैं और एक अच्छा सोशल सर्कल बना पाने में ऐसे व्यक्ति कामयाब हो जाते हैं। अगर हम बात करें इनकी मरकरी फिंगर की, तो आप यहाँ पर देखेंगे मरकरी फिंगर थोड़ी सी लो सेट होती हुई नजर आ रही है। आपको ड्रॉ कर कर दिखाना चाहूंगा।
यहाँ से आप देख सकते हैं, अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूँ तो कुछ इस तरह से एक रेखा बनकर सामने आ रही है, जिसमें इनकी जो मरकरी फिंगर है थोड़ा नीचे है और बाकी की फिंगर्स यहाँ थोड़ा ऊंचाई से शुरू हो रही हैं। इस तरह की फिंगर को लो सेट फिंगर कहा जाता है। ये लोगों की मरकरी फिंगर लो सेट होती है, ऐसे व्यक्ति की नेचर थोड़ी सी शाई रह सकती है, थोड़ी सी हेजिटेशन वाली नेचर रहने की संभावनाएँ अधिक रहती हैं। लेकिन ओवरऑल मरकरी फिंगर की लंबाई में यहाँ पर कोई कमी नहीं है, या फिंगर लेंथ में अच्छी है। और अगर देखा जाए तो सूर्य फिंगर का जो टॉप फैलेंज है लगभग वहाँ तक यह पहुँचती हुई नजर आ रही है, जिसकी वजह से ऐसे नेटिव के कम्युनिकेशन स्किल्स काफ़ी अच्छे रहते हैं। और यहाँ पर इस फिंगर का अच्छी लंबाई में होना नेटिव के बिजनेस एक्यूमेन को भी स्ट्रॉन्ग करता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनके सभी माउंट्स को, उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मरकरी माउंट भले ही यहाँ पर थोड़ा सा लो सेट हमें नजर आ रहा है, लेकिन इस माउंट के ऊपर काफी सारी इस तरह की खड़ी रेखाएँ मौजूद हैं। ऐसी रेखाओं को मेडिकल स्टिग्माटा का नाम भी दिया जाता है। ये लोगों के हाथ पर बुध पर्वत के ऊपर ऐसी खड़ी रेखाएँ मौजूद हों, ऐसे व्यक्ति के भीतर काफी अच्छी हीलिंग क्वालिटीज रहती हैं। ऐसे व्यक्ति सिंपैथेटिक नेचर के होते हैं और दूसरों की हेल्प करने वाले होते हैं। ऐसे व्यक्ति किसी न किसी तरह से दूसरों की मदद अपने जीवन में ज़रूर करते हैं, अपने शब्दों से, अपने कर्मों से, अपनी सलाह से या कंसल्टेशन से भी लोगों की प्रॉब्लम्स को दूर करने की काबिलियत इनके भीतर रहती है। और यहाँ पर खड़ी रेखाओं का होना नेटिव के स्ट्रॉन्ग बिजनेस एक्यूमेन की तरफ भी इशारा करता है। अब देख सकते हैं उसके साथ साथ यहाँ पर आपको बुध रेखाएँ नजर आएँगी। ऐसी रेखाएँ होने से भी नेटिव का बिजनेस एक्यूमेन स्ट्रॉन्ग रहता है। और अगर भाग्य रेखा अच्छी हो और यहाँ पर धन त्रिकोण बन रहा हो तो ऐसे व्यक्ति धन के मामले में भी लकी माने जाते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो इनके हाथ में बुध रेखा है, इसकी वजह से यहाँ पर एक अच्छा मनी ट्रायंगल बनता हुआ नजर आ रहा है। यह जो रेखा है इसको मरकरी लाइन कहते हैं और इसके साथ जो ऊपर की तरफ चलने वाली यह रेखा है, इस रेखा को शनि रेखा या फेट लाइन कहा जाता है। और यह तीसरी लाइन जो इन दोनों रेखाओं को मिलाकर एक ट्रायंगल बना रही है, इसको इसको माइंड लाइन का नाम दिया जाता है। तो यहाँ पर तीनों रेखाएँ मौजूद हैं, जिसकी वजह से काफी अच्छा ट्रायंगल इस एरिया में आपको बनता हुआ नजर आएगा। इस तरह का ट्रायंगल होना काफी अच्छा माना जाता है। ऐसा ट्रायंगल होने से नेटिव अपने जीवन में काफी अच्छी मनी एकमुलेशन करने में कामयाब रहता है। अगर हम बात करें इनके सूर्य पर्वत की, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं सूर्य का एरिया हल्का सा दबता हुआ। सूर्य माउंट अगर दब रहा हो तो नेटिव को नेम एंड फेम मिलने में और यश मिलने में कमी महसूस हो सकती है।
अगर हथेली में कोई लंबी सूर्य रेखा हो, जैसे आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूँगा, अगर कोई रेखा यहाँ से शुरू होकर इस तरह से सूर्य पर्वत की तरफ बढ़ जाए, तब यह रेखा नेटिव को फेम दिलवाने में काफी हेल्प करती है। लेकिन यहाँ पर इस तरह की रेखा का अभाव है और यह एरिया भी हल्का सा अंदर की तरफ दब रहा है। इस तरह का स्थिति होने की वजह से नेटिव भले ही दूसरों के लिए कितना भी काम करे, दूसरों की कितनी भी हेल्प कर ले, बदले में कोई इनाम नहीं मिल पाता, यश जो है थोड़ा सा नेटिव को कम मिल पाता है। अगर हम बात करें इनके शनि पर्वत की, आप देखेंगे यहाँ पर शनि पर्वत सूर्य पर्वत के मुताबिक बेहतर स्थिति में नजर आ रहा है, लेकिन शनि रेखा यहाँ पर बीच में आकर थोड़ा सा वीक होती हुई नजर आ रही है। आप देख सकते हैं भाग्य रेखा और शनि रेखा, जिसको हम शनि रेखा के नाम से या इसको फेट लाइन के नाम से भी जानते हैं, ये रेखा आपको इस एरिया तक बहुत स्ट्रांग होकर चलती नजर आएगी। उसके बाद यहाँ से यह रेखा आपको आगे बढ़ती हुई तो नजर आएगी, लेकिन थोड़ी सी डबल होती और वीकनेस शो करती हुई। इस तरह की रेखा बनने की वजह से नेटिव को जीवन में कुछ अप्स एंड डाउन्स का सामना करना पड़ता है, कुछ फाइनेंशियल इश्यूज का सामना भी ऐसे व्यक्ति की लाइफ में मिडिल एज के आसपास आने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। ओवरऑल भाग्य रेखा का यहाँ पर शनि पर्वत तक पहुंचना एक अच्छा संकेत है। बेशक यह रेखा थोड़ी सी वीक नजर आ रही है, लेकिन फिर भी यह रेखा कंप्लीट इस एरिया तक आपको पहुंचती हुई नजर आएगी और इस तरह से शनि पर्वत पर कंप्लीटली यह रेखा ऊपर तक पहुंचती हुई दिखाई पड़ रही है, जिसकी वजह से नेटिव को लेटर एज में भी इसका काफी लाभ मिलता है। ऐसा व्यक्ति ओल्ड एज में भी काफी अच्छा धन कमाता है और काफी संपन्न रहता है। बात करते हैं इनके गुरु पर्वत की, तो आप यहाँ पर देखेंगे गुरु का जो एरिया है आपको उठा हुआ नजर आएगा, बृहस्पति माउंट उभरा हुआ हो और साथ साथ अंगूठे के ऊपर भी इनके यहाँ पर एक बुद्धाजाई का चिन्ह आपको बनता हुआ नजर आएगा। इस तरह के पॉजिटिव चिन्ह हथेली पर हो तो ऐसा व्यक्ति स्पिरिचुअल माइंडेड होता है, धर्म कर्म के काम करने वाला और दूसरों के लिए सिंपथेटिक स्वभाव रखने वाला होता है। तो इस तरह की स्थितियां इनकी हथेली में यहाँ पर बृहस्पति पर्वत के ऊपर कुछ आड़ी रेखाओं से भी बन रही हैं। आप देख सकते हैं कुछ ऐसी रेखाएं जिन्हें हम लाइंस ऑफ सिंपथी भी कहते हैं, ऐसी रेखाएं यहाँ पर मौजूद हैं, इसकी वजह से ऐसा व्यक्ति 40 वर्ष की एज के बाद से ही समाज में अपने अच्छे कामों की वजह से मान सम्मान पाना शुरू कर देता है। तो यहाँ पर बृहस्पति इनको काफ़ी अच्छी विजडम देने वाला है और साथ ही साथ काफ़ी अच्छी सिक्स सेंस भी ऐसे व्यक्ति की रहती है जिनकी हथेली पर अंगूठे के ऊपर इस तरह का बुद्धाजाई का चिन्ह बनता हो। ऐसे व्यक्ति को आने वाली घटनाओं का पूर्वाभास भी हो सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनकी मेजर लाइंस को। तो आप यहाँ पर देखेंगे इनके हाथ में यह जो रेखा है बिल्कुल स्ट्रेट नजर आ रही है।
और इसमें से एक ब्रांच हल्की नीचे की तरफ और छोटी-छोटी कुछ और ब्रांचेस भी आपको यहाँ पर नजर आएंगी। इस तरह की ब्रांचेस का हार्ट लाइन से नीचे की तरफ चलना दर्शाता है कि नेटिव को जीवन में इमोशनल सेटबैक्स का सामना करना पड़ता है और ऐसे व्यक्ति जिसके ऊपर बहुत ज़्यादा ब्लाइंड ट्रस्ट करते हैं उसी से कई बार धोखा खा जाते हैं। तो इस तरह की संभावनाएं रहेंगी। ओवरऑल हार्ट की लाइन सीधा बृहस्पति पर्वत तक पहुंचती हुई जो व्यक्ति को आदर्शवादी बनाती है और काफी प्रैक्टिकल टाइप की पर्सनैलिटी भी बनाती है। बात करते हैं इनकी लाइन ऑफ माइंड की, तो आप यहां पर देखेंगे माइंड लाइन में कुछ शिफ्ट नजर आ रहा है। यह रेखा आपको कुछ इस तरह से हल्का सा नीचे की तरफ जाती नजर आएगी और साथ साथ यहां से यह रेखा आगे बढ़ती हुई इस तरह से मस्तिष्क रेखा यहां पर डबल होती हुई, जिसकी वजह से नेटिव मिडिल एज के बाद काफी ज्यादा प्रैक्टिकल होने वाला है। इस रेखा का नीचे की तरफ चलना व्यक्ति को ओवर इमेजिनेशन देता है। ऐसे व्यक्ति की कल्पनाशीलता काफी अधिक रहती है जिनके हाथ में मस्तिष्क रेखा नीचे की तरफ चल रही हो। और मिडिल एज के बाद काफी बदलाव स्वभाव में आने की संभावनाएं भी रहती हैं जब इस तरह का ओवरलैप आपको मस्तिष्क रेखा में देखने को मिले। ओवरऑल यहाँ पर इनकी माइंड लाइन काफी अच्छी लंबाई में होने की वजह से दोहरी प्रतिभा इनके भीतर रहेगी, क्योंकि एक तो डबल माइंड लाइन है, दूसरा अच्छी लेंथ होने की वजह से मेमोरी भी ऐसे व्यक्ति की शार्प रहती है। लेकिन साथ साथ नीचे की तरफ झुकाव होना नेटिव को इमोशनल सेटबैक्स की वजह से कई बार तनाव भी देता है, कई बार स्ट्रेस जैसी संभावनाएं भी इनके जीवन में बन सकती हैं। बात करते हैं इनकी लाइन ऑफ लाइफ की, तो आप यहां पर देखेंगे लाइफ लाइन यहां पर काफी अच्छी लेंथ में है। लास्ट में चलकर फेट लाइन का सहारा लेते हुए आगे बढ़ती हुई इनकी लाइफ लाइन नजर आ रही है। आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से इनकी लाइफ लाइन का जो कोर्स है यहाँ तक चलते हुए, और यह रेखा आगे एक्सटेंडेड है। और इस तरह की लाइफ लाइन होना 70 से लेकर 75 के आसपास की एज को इंडिकेट करती है। लेकिन अंत में आकर आपको यहाँ पर थोड़ी सी वीकनेस भी नजर आएगी लाइफ लाइन में। लाइफ लाइन थोड़ी सी डिम होती हुई और एक गैप इंडिकेट करती हुई जो लगभग 75 के आसपास की एज में पहुंचकर हेल्थ को वीक करने की इंडिकेशन यहाँ पर देता हुआ नजर आ रहा है। और अगर हम देखें ओवरऑल इनके शुक्र पर्वत को, यह जो एरिया है काफी उभरा हुआ है। शुक्र पर्वत अगर उभरा हुआ हो तो नेटिव को जीवन में हर तरह की सुख सुविधाएं मिल जाती हैं, लेकिन इस माउंट के ऊपर काफी ज्यादा आड़ी रेखाएं होना अच्छा संकेत नहीं माना जाता। ऐसी रेखाएं होने से नेटिव को फैमिली की तरफ से दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम्स आ सकती हैं और इन्हें हम वरी लाइंस कहते हैं। तो यह कुछ ना कुछ चिंताएं नेटिव को अपनी फैमिली से रिलेटेड देती हैं। अगर हम बात करें इनके चंद्र पर्वत की, तो आप यहां पर देखेंगे जो चंद्र का एरिया है आपको थोड़ी सी रेखाएं और थोड़ा सा यह वीक होता हुआ इस साइड से या दबता हुआ, और कुछ ऐसी रेखाएं भी आपको इसके ऊपर नजर आएंगी। ऐसी रेखाओं का होना नेटिव को शॉर्ट डिस्टेंस ट्रैवल तो काफी देता है, लेकिन साथ साथ एंग्जाइटी की दिक्कत भी ऐसे व्यक्ति को अपने जीवन में फेस करनी पड़ सकती है। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।